हिमाचल भाजपा के अध्यक सुरेश कुष्प ने कहा कि भारती जुनता पार्टी प्रधान मंत्री की रैली को लेकर पूरी तरह तयार है। उन्होंने कहा कि भारती जुनता पार्टी इस बार रिवाज बदलने जो रही है। और मेशन रपीट को पूरा करके दिखाएगी। सुरेश कुष्प ने कहा कि हिमाचल कॉंग्रेस पर भी जम कर हमला साथा। उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी अपने निदाओं को सम्मान नहीं करती है। उन्होंने कहा कि बीड़े दिनों राश्टि स्तर पर गुलाम नभी अज़ाद और हिमाचल प्रदेश में नाना देवी के विदाएक रामलाल ठाकूर के आंसों ने यहां बता है कि हिमाचल कॉंग्रेस अपने निदाओं के सम्मान के बारे में कितना सोचती है। करने वाले हैं और यह इतिहास में पहली बार हो रहा है जब मानिय प्रधानमंत्री जी युवा मोर्चा की रेली को संभोधित करेंगे और भारतिय जन्ता पार्टी युवा मोर्चा ने लक्षे रखा है कि एक लाग एक लाग से ज्यादा युवा केवल युवा, 40 वर्षे कमायू के युवा जो परदेश वर्षे इस रेली का हिस्सा बनेंगे हर बूत से 20 युवा को लाने का लक्षे रखा गया है और एक एतिहासिक रेली ये होने वाली है और चुनाओ से पहले क्योंकि हम चुनाओ में शिकरी जाने वाले हैं उस दिश्टी से मानिय प्रदान मंत्री जी का उत्सा वर्धन का एक आरिकम क्योंकि युवा मोर्चा जो हमारा बाहुबल है जिसके अंदर एक शमता है और चुनाओ परिलाम में अपनी तरब मोरने का उनके अंदर मादा है ऐसे समय में उन युवाओं का उत्सा वर्धन करना निच्छी तूप से पुरे प्रदेश भर में युवाओं के अंदर जहां उर्जा का संचार करेगा वहीं पुरे प्रदेश भर से युवाओं का मोबलाइजेशन इस कारिकम के लिए होगा और मैं समझता हूँ भारती जन्ता पार्टी की सरकार फिर से प्रोदेश में विराजमान हो और जो रिवायत बतलने का हमारा लक्षे है निशित रूप से उसमें हम काम्याब होगे हैं जिस प्रकार से आज कॉंगरेस पार्टी चिन्न भिन्न हो गई है मैं समझता हूँ जो लक्षे आप मैंने रखा है निशित रूप से उसमें काम्याब होगे कॉंगरेस पार्टी के आज स्थिति क्या है ठाकुर रामलाल के जो आसू थे उससे याप अंदाजा लगा सकते हैं स्वयम कॉंगरेस की जो प्रदेश दक्ष है उन्होंने अपने ब्यान में कहा है कि राहूल गांधी और प्रियंका गांधी हमारी बात को नहीं सुनते सिनियर लोगों की बात को नहीं सुनते और यहीं वज़े है कि कॉंगरेस के नेता कॉंगरेस पार्टी को छोड़कर भारती जन्ता पार्टी या दूसरे दलों में शामिल हो रहे हैं उन्होंने सीधा सीधा इस बात को कहा है कि राहूल गांधी और उनकी जो युवार टीम है वो सीनियर लोगों को तवज्जो नहीं देती उन्होंने गुलाम नभी आजाद का उधान भी कोट किया है कि गुलाम नभी आजाद ने अपने रिजाएन देते समेश बात को रखा कि उनकी सुने नहीं जाती और ये बात कॉंगरेस के कई लोग कह चुके हैं स्वयम आनंद शर्मा जी ने स्टेरिक कुमिटी से जाइन दे दिया रामलाल ठाकूर ने अभी पिछले दिनों ही अपने ब्यान में कहा कि मैं सिनियर मोस्ट हूँ 1985 से मंत्री हूँ इसके बाब जूद भी मेरी बात नहीं सुनी जा रही है और ये बात भी उनकी सुनने में आई है कि हर गलिक उचे में जो है उपदादीकारी बना दिये गए हैं तो निशी दूप से आज वंदर की बात कॉंग्रेस पार्टी में जो चल रही है वो सामने मुखर हो रही है और यही कारण है कि इनके पड़े नेता पार्टी छोड़ कर अन्य दलों में शामिल हो रहे हैं और ये बात अब तय है ये बात अब निश्चित रूप से सिद्ध हो गई है कि जो हम बात कह रहे थे कि भारतिय जंता पार्टी फिर से ही माचर प्रदेश में सरकार बनाएगी ये बात कॉंग्रेस की प्रदेश एदक्ष के बियानों से साबित हो जाती है उन्हें ने तो राहूल गांदी जी के बारे में ये भी कहा कि उनको सारे जो सीनियर लोगों के मुद्धें उनको भी उनकी बात को सुनना चाहिए और उनको भी हल करना चाहिए लेकिं उनके पास टाइम नहीं है और टाइम नहीं दे रहे और यही कारण है कि हमाचर प्रदेश में कॉंग्रेस में कमजोर रही है प्रतीवा जी ने उसके बाद ये भी कहा कि उनका जो ब्यान था उसको तोड़ मरोकर पेश किया लेकिन ये उनकी पुरानी आदत है पहले भी उन्होंने जब गुरिया के उपर ब्यान दिया था तब भी उन्होंने इस बात के लिए कहा था कि ये छोटी-मोटी गटना है और बाद में अपने ब्यान से मुकर गई थी उप्चुनाओ के समय में उन्होंने कारगिल युद को युद मानने से इंकार कर दिया था इसी प्रकार से उनकी जो मानसिक्ता या उनके ही कुछ परिवार के लोग जो ब्यानबाजी मुक्यमंत्री को लेकर करते हैं जिनोंने कहा कि जैराब ठाकुर किस खेट की मुली है मैं समझता हूँ ये जो एक फस्टेशन है वो कहीना कहीन के ब्यानों से स्पस्टूप से जलक रही है और यही कारण है कि आज जो परिवारमाद की राजनिती है वो चाहे केंद्र में है या प्रदेश में है उससे कॉंग्रेस के नेताओं का बंग हो गया है जिस प्रकार से मुक्यमंत्री के बहुत जारा दावेदार हो गये है इसे कंग्रेस पार्टी में घुटबा जी बड़ी है और कंग्रेस के कारण का एक बहुत बड़ा कारण का एक बहुत बड़ा कारण जो है मैं समझता हूँ, वो अब सब के सामने हैं, तो इत तै है कि बारती जन्ता पार्टी इस बार रिवाज बदलेगी और फिर से बारती जन्ता पार्टी कि सेगार हीमाचर प्रदिस्ट में बिराजबादी देखिए हम किसी के अपना सिस्टम हम भारतिय जन्ता पार्टी का है किसी के उन क्या करता है आम आदमी क्या करती है कौन इस क्या करती है उस विशे को हम बहुत ज़्यादा तभजो नहीं देते भारतिय जन्ता पार्टी समय के उपर कैंडिडेर्स का चैन करेगी जो जीतने की क्षमता रखते हैं उनको टिकेट दिये जाएंगे और जब हमारी पूरी प्रक्रिया पूर्ण हो जाएगे उसके बाद हमारा जो शीष नेतित्तु कंडिडेट तेह करेगा और उसके बाद ही पता चलेगा कि कोन कहां से चुनाओ लड़ेगा तो मैं समझता हूं इस विशे को हम अपने शीष नेतित्तों के ऊपर छोड़ते हुए जब भी आगामी कोई कारवाई होती तो आपके दान में नहीं देखिए ऐसा नहीं मैं वसे अभी तो कॉंग्रेस मुक्त वाली बात भी तो नहीं कही है लेकिन चलो आपने ट्वेशन पूजा है लेकिन ये बात सही है क किस प्रकार से कॉंग्रेस का क्या शुरूआ और हिमाचल प्रदेश में भी आप इस बात को सुएफ देखेंगे तो पूरा देश कॉंग्रेस में हो रहा है यह हम नहीं कह रहे हैं जनता कह रही है नहीं हमारे पास ऐसा को धरन नहीं है लेकिन इतना वश्य कि जो भी गलत कर पड़ेगा उसको उसका नतीजा भुटना पड़ेगा गलत काम करने वाले को जो है जो उसने किया है उसकी सजा वश्य मिलेगी लेकिन मैं इतना वश्य कहना चाहूंगा कि जब से शाड़े आठ वर्षों में भाजपा की सरकार बनी है कोई भी भष्टाचार का रोब हमारे किसी नेता के उपर नहीं लगा और मैं कहना चाहूंगा कि एक स्वच्छ सरकार देने का काम हमने की है देखिए खर्चे का तो अंकलन मैं भी नहीं कर सकता क्योंकि यह तो विशे नहीं है लेकिन जान तक रेली की बात है रेली भारती जनता पार्टी के युवा मोर्चा कर है और भारती जनता पार्टी और युवा मोर्चा एक सफल आयोजन करेगा जिसमें युवा मोर्चा के हमारे कारेकरता आने वाले हैं और मैं समझता हूं एक इत्यासी कारेकर होने जारा है